कल एक रिएक्शन दी थी आप लोगों को, है ना, उसकी रेट ऑफ रिएक्शन लिखने के लिए क्या रिएक्शन थी, तो अपन कहेंगे थ्री एक्स प्लस वाई और गिव्स हो रहा था टू जेड। ठीक है भाई, कुछ बच्चों ने भेज दी मेरे को, कुछ बच्चों ने नहीं भेजी। अब मैं आपको कुछ ज़्यादा कह नहीं सकता ना भाई, है ना, बड़े बच्चे हो ना, सॉल्व करोगे तो खुद के लिए ही ठीक रहेगा और नहीं सॉल्व करोगे तो भी खुद के लिए ही ठीक रहेगा, है ना। तो हम तो खाली कह सकते हैं आपको, तो आपको सॉल्व करना चाहिए मेरे हिसाब से, है ना। सॉल्व करो आप, क्या रेट ऑफ रिएक्शन हो जाएगी अपने, इन दोनों का डिसअपियर हो रहा है तो concentration of X upon delta T one upon two, explanation सब कर दिया था मैंने आपको कल, ठीक है भाई। अब ये रिएक्शन लिखी है अपन ने, तो इस रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन तो आपकी हो गई है। अब इसको किसी दूसरी टर्म में अपन कैसे लिख सकते हैं, तो एक टर्म और होती है रेट ऑफ अपीयरेंस, ठीक है भाई, रेट ऑफ अपीयरेंस। अब अपीयरेंस का मतलब क्या हो गया, अपीयर कौन होगा, जेड ही होगा, एक्स और वाई तो क्या हो रहे हैं, डिसअपियर हो रहे हैं। तो अगर इस रिएक्शन को अगर अपन, इस रिएक्शन को अगर अपन रेट ऑफ अपीयरेंस की फॉर्म में लिखेंगे तो केवल और केवल टर्म किसकी आएगी, जेड की आएगी, और एक्स और बी, एक्स और वाई की अपन नहीं लिख सकते क्योंकि वो अपीयर नहीं हो रहे, वो क्या हो रहे हैं, डिसअपियर हो रहे हैं। तो उसके लिए जब लिखेंगे अपन रेट ऑफ डिसअपियरेंस लिखेंगे, इसके लिए लिखेंगे तो क्या लिखेंगे अपन, rate of appearance of Z, है ना। तो क्या कह दिया अपन ने, del Z concentration, change in concentration upon delta T. अब अपने को यहाँ पर प्लस माइनस साइन वगैरह कुछ भी अपने को लगाना नहीं है, क्यों, क्योंकि अपन वैसे ही क्या लिख रहे हैं, रेट ऑफ अपीयरेंस लिख रहे हैं। और अगर चेंजेस हो तो अपन क्या कर सकते हैं, मोड लगा सकते हैं। जब कभी भी प्लस माइनस का साइन आएगा तो अपन क्या लगा देंगे, मोड लगा देंगे, और मोड लगाने से वो क्या हो जाएगा, पॉजिटिव हो जाएगा। अपन ने लिखा रेट ऑफ डिसअपियरेंस, ठीक है, और किसके लिए लिखेंगे अपन, एक्स के लिए। एक्स के लिए अगर अपन रेट ऑफ डिसअपियरेंस लिखेंगे तो क्या लिख रहे हैं अपन, del X upon del T concentration. अब यहाँ पर कोफिशिएंट का भी कोई लेना देना यहाँ पर नहीं रहेगा। एवरेज रेट ऑफ रिएक्शन लिखेंगे तो अपन coefficient minus one upon three लिख रहे थे, तो यहाँ पर अपने को ना तो पॉजिटिव नेगेटिव साइन लगाना है ना उसके कोफिशिएंट लगाना है, ठीक है। और नेगेटिव साइन को पॉजिटिव में बदलने के लिए अपन ने क्या लगा दी, इसके मोड लगा दिए, जिसके कारण से हमारे को पॉजिटिव और नेगेटिव में कन्फ्यूजन ना रहे। क्लियर। अपने माइंड में रखो कि ये डिसअपियर हो रहा है तो हमारे को रेट ऑफ रिएक्शन में माइनस साइन लगाना है, और अपीयर होता है तो पॉजिटिव साइन लगाना है, ठीक है। अपने को rate of appearance, rate of disappearance लगाते समय पॉजिटिव और नेगेटिव साइन को मेंशन नहीं करना है, नहीं तो कंफ्यूज हो जाओगे और पॉजिटिव नेगेटिव साइन के चक्कर में उलझ जाओगे, ठीक है। तो न्यूमेरिकल करते समय भी ये ध्यान रखना, न्यूमेरिकल पर कंसंट्रेशन करना, अपनी पॉजिटिव नेगेटिव में उलझना मत।
क्या यूनिट हो जाएगी? Rate unit of R O R, कोई अगर यूनिट पूछे तो क्या कहेंगे? ऊपर क्या है कंसंट्रेशन, नीचे क्या है टाइम, तो कंसंट्रेशन अपॉन टाइम। कंसंट्रेशन की क्या यूनिट होती है अपने पास? मोल पर लीटर। कंसंट्रेशन की यूनिट क्या है? मोल पर लीटर, ठीक है। और टाइम की यूनिट क्या है? सेकंड, तो अपन ने सेकंड लिख लिया। क्या हो जाएगा? Mole litre inverse second inverse, ठीक है भाई। और अगर कभी गैसेस दे दे तो गैसेस की यूनिट जो होगी वो पार्शियल प्रेशर की टर्म में होगी, तो पार्शियल प्रेशर की टर्म में क्या कर देंगे अपन? एटमॉस्फेरिक प्रेशर अपॉन सेकंड। तो ये गैसेस के लिए ये वाली यूनिट हो जाएगी, अदरवाइज ये वाली यूनिट काम में लेंगे, ठीक है। अब मैं कुछ क्वेश्चंस देता हूँ, उसको सॉल्व करने की कोशिश करो, है ना। देखो जैसे हेबर प्रोसेस आप लोगों ने सुना, हेबर प्रोसेस में क्या होता है? नाइट्रोजन और हाइड्रोजन दोनों मिलकर क्या होती है? अमोनिया बनती है। चलो उससे पहले मैं आप लोगों को एक एक रिएक्शन देता हूँ, ammonia plus oxygen gives NO और साथ में कौन निकल के आपके एच टू ओ। मैंने कहा कि इस रिएक्शन के लिए रेट ऑफ रिएक्शन लिखो, रेट ऑफ अपीयरेंस लिखो और रेट ऑफ डिसअपीयरेंस लिखो। इन तीन चार चीज़ें की अपने को वैल्यूज़ लिखनी है, R O R, R O A और आर ओ डी, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या करना पड़ेगा, जिसको आता है वो इस वीडियो को पॉज करके उसको सॉल्व करके फिर आगे वीडियो देखो, जिसको नहीं आता है वो कंटिन्यू करो और आने के बाद जो अगली रिएक्शन देने वाला हूँ उनको सॉल्व करो, ठीक है। तो फर्स्ट ऑफ ऑल तो क्या करना पड़ेगा, इस रिएक्शन को बैलेंस करना पड़ेगा। अब जिनको रिएक्शन बैलेंस करना आता है वो तो आराम से कर लेंगे, और जिनको नहीं आता है वो अलग से सीखना फिर, ठीक है। रिएक्शन को बैलेंस करेंगे तो यहाँ फोर, यहाँ फाइव, यहाँ फोर और यहाँ सिक्स। इसको क्या कर दिया अपन ने, रिएक्शन को बैलेंस कर दिया। रेट ऑफ रिएक्शन लिखने के लिए क्या करेंगे, one upon four concentration change in concentration of N H three upon delta T is equal to one by five, है ना। हम्म, और नेगेटिव साइन लगाएंगे क्योंकि क्या लगेंगे अपन, चेंज कर रहे हैं। आर ओ आर में तो लिखना पड़ेगा, रेट ऑफ रिएक्शन में तो हमारे को नेगेटिव साइन लगानी है, ठीक है भाई। Change in concentration of O two delta T is equal to one by four change in concentration of N O फिर डेल्टा टी, फिर equal to one by six change in concentration of H two O और डेल्टा टी। ये तो लिख दिया अपन ने rate of reaction. Rate of appearance किसकी लिखेंगे अपन, फॉर एन ओ, तो सिंपल सा rate of appearance for N O क्या लिख लेंगे अपन, del N O upon delta T. और एच टू ओ के रेस्पेक्ट में लिखेंगे तो क्या लिख देंगे अपन, H two O के रिस्पेक्ट में लिखेंगे तो क्या लिख लेंगे अपन आराम से, change in concentration of H two O upon delta T. ठीक है भाई। रेट ऑफ डिसअपीयरेंस अमोनिया की टर्म में किसके लिए लिखेंगे, अमोनिया के लिए लिखेंगे तो क्या लिख लेंगे अपन, change in concentration of ammonia upon delta T. Oxygen की टर्म में लिखेंगे तो क्या कहेंगे अपन, change in concentration of oxygen upon delta T. याद रह जाएगी बात। और अगर कंफ्यूजन हो प्लस माइनस से तो क्या लगा दो आप, मोड लगा दो। ठीक है भाई, मोड लगाने से क्या हो जाएगा, सारी पॉजिटिव में वैल्यूज आ जाएगी। ठीक, एक न्यूमेरिकल में देता हूँ, उसको फिर अपन सोल्व करते हैं। ठीक है, ये रेट ऑफ रिएक्शन लिखना वगैरह तो आ जाएगा आराम से, इसको लिखना। अब चलते हैं अपने अमोनिया की रिएक्शन की तरफ। अमोनिया की रिएक्शन क्या कहती है, तो अमोनिया की रिएक्शन कहती है N two plus H two gives ammonia. ठीक है, अब दे रखा अपने को during the formation of ammonia two moles of nitrogen disappear in one minute. One minute के अंदर क्या हो रहा है, two moles of ammonia dissolve हो रहा है या डिसअपियर हो रहा है। ठीक है, then find out, then find out, पहले तो rate of reaction find out करो, सेकंड पार्ट में rate of disappearance find out करो, किसकी निकलेगी वो, अमोनिया की निकलेगी। थर्ड फाइंड आउट करो rate of appearance of ammonia, है ये तो हाइड्रोजन की निकलेगी भाई, रेट ऑफ डिसअपियरेंस तो हाइड्रोजन की निकलेगी। ठीक है, ये बात कर रखी है अपन ने, नाइट्रोजन की भी निकाल सकते हो। During the formation of ammonia two moles of nitrogen disappear, nitrogen की तो दे रखी है, हाइड्रोजन की डिसअपियरेंस निकालो और अमोनिया की अपीयरेंस निकालो। क्लियर? ठीक है, एक चीज़ और की दे रखी है, the volume of vessel is one litre, क्योंकि कंसंट्रेशन टर्म को बात करेंगे ना तो वन लीटर की बात करनी पड़ेगी। याद रह जाएगी बात, इतना सा हो जाएगा। क्या निकालना है अपने को, R O R, R O disappear, rate of appearance. ठीक है, सोल्व करो, नहीं आवे तो आगे वीडियो देखो, जिसको आता है वो वीडियो को यहीं पॉज करके इसको सोल्व करने की कोशिश लगे रहो। देखो भाई क्या कह रहे हैं अपन, two moles of N O two nitrogen disappear, यानी कि क्या दे रखा है हमारे को, rate of disappearance of N two, ये दे रखा है। और rate of disappearance of N two का क्या मतलब है, तो rate concentration term change in Change in N two upon delta T, ये दे रखा है। अब कितनी कंसंट्रेशन चेंज हो रही है, तो टू मोल पर लीटर, कितना ले रखा है, पर लीटर। तो क्या कह दिया अपन ने, टू मोल्स अपॉन लीटर के अंदर। और कितने टाइम में चेंज हो रही है, तो अपन ने कहा वन मिनट के अंदर, तो ये कह दिया अपन ने वन मिनट। याद रखिए बात। सॉल्व करेंगे आगे, तो क्या कह दिया, two mole upon one litre, और वन मिनट में सेकंड कितने हैं, तो सिक्सटी सेकेंड। आगे सॉल्व किया तो क्या आया, two by sixty mole litre inverse second inverse. आगे नहीं जा रहा है, उसको आगे लिख देंगे अपन, ठीक है। आगे सॉल्व किया तो कितना आया, one by thirty mole litre inverse second inverse. ये क्या आ गई हमारी R O D of N two, ये है R O D of N two, यही है, ये आ गई अपनी वैल्यू। अब ये वैल्यू निकाल ली अपन ने। अब इस वैल्यू को निकालने के बाद अपन रेट ऑफ रिएक्शन की तरफ चलते हैं। आर ओ आर क्या कहती है, रेट ऑफ रिएक्शन क्या कहती है, वन अप नाइट्रोजन के लिए निकालेंगे तो minus one upon one, rate of reaction के लिए तो लिखना पड़ेगा इसे, N two upon delta T equal to, balance करो पहले, बिना बैलेंस के आप रेट ऑफ रिएक्शन मत लिखना भाई, ठीक है। बैलेंस किया तो ये क्या इतने थ्री और इधर क्या आ गया टू, तो क्या कहेंगे अपन minus one upon three del H two upon delta T, ठीक है। फिर अपन क्या कहेंगे अपन अमोनिया के लिए plus one upon two change in concentration of ammonia upon delta T. Clear, याद आ जाएगी बात। अब एक बात बताओ, ये वैल्यूज़ तो हमारे को दे रखी है, ये रही, तो वैल्यू रख लें, ये सब इक्वल टू में है तो किसी एक को ही सॉल्व करना है। और इसकी वैल्यू क्या कर रखी है हमारे को, पुट कर रखी है, ये रही। तो क्या कहेंगे अपन, रेट ऑफ रिएक्शन, नीचे नहीं दिख रहा होगा ना, rate of reaction is equal to minus one by one multiplied by, या तो मोड लगाओ है ना, और नहीं लगाते तो रेट ऑफ डिसअपियरेंस है, तो डिसअपियरेंस के लिए क्या लिख दिया, minus one upon three mole litre inverse second inverse. Solve करेंगे तो कितना आ जाएगा, one upon thirty mole litre inverse second inverse. याद रह जाएगी बात। तो ये किसका ले आ गया अपना रेट ऑफ रिएक्शन, तो ये आ गई रेट ऑफ रिएक्शन। अब जब rate of reaction find out कर ली है तो रेट ऑफ डिसअपियरेंस भी फाइंड आउट कर सकते हैं और rate of appearance of ammonia भी फाइंड आउट कर सकते हैं। वो कैसे फाइंड आउट करते हैं वो अपन देखते हैं। Rate of disappearance of H two, ये देखना है, ये निकालना है। अब ये क्या होगा हमारा, तो del H two upon delta T. Rate of disappearance यही होता है, ठीक है। अब हम जानते हैं क्या R O R is equal to, अगर हाइड्रोजन की रेस्पेक्ट में अगर अपन आर ओ आर लिखेंगे तो क्या लिखेंगे, minus one by three del H two upon delta T. R O R कितना है, अभी अपन ने फाइंड आउट किया था उधर, तो कितना देखा था अपन ने, one by thirty is equal to minus one by three delta H two और डेल्टा टी। अब ये जो वैल्यू है, ये वैल्यू किसकी है, R O D of H two. तो इसी को फाइंड आउट करना है। इसको फाइंड आउट करने के लिए क्या कर सकते हैं, थ्री को उधर ले जाएंगे और थ्री को उधर ले जाएंगे, है ना, तो ये थ्री को उधर ले जाओ और ये माइनस साइन हटाना पड़ेगा क्योंकि अपने को आर ओ डी है और आर ओ डी में अपन मोड लगा रहे थे उस समय अपन, ठीक है। तो ये क्या लिख सकते हैं अपन, delta H two upon delta T, और ये लगा दिया मैंने मोड। जैसे ही मोड लगाएगा तो माइनस साइन जो है वो पॉजिटिव में कन्वर्ट हो जाएगा और क्या हो जाएगा, थ्री इंटू थ्री उधर चला जाएगा तो कितना बच जाएगा ये, तो ये बन जाएगा one upon ten mole litre inverse second inverse. बोलो भाई, ठीक है। पॉजिटिव नेगेटिव में कन्फ्यूज़न नहीं रखना है बिल्कुल। पॉजिटिव का मतलब बनना, पॉजिटिव डिसअपियर हो रहा, नेगेटिव, ठीक है भाई, कन्फ्यूज़न नहीं रखना अपने को बिल्कुल भी। ये अपन ने निकाला अपने delta H two upon delta H T, यानी कि R O D of H two निकाल लिया। अब R O A of ammonia ये आप फाइंड आउट करो, ठीक है भाई। फाइंड आउट करोगे तो आपकी वैल्यू आएगी one upon fifteen mole litre inverse second inverse. Easy है, जब अपन ने इतनी सारी चीज़ें निकाल ली तो जैसे आर ओ आर अपन ने हाइड्रोजन के लिए लिखा, वैसे ही आर ओ आर आप अमोनिया के लिए लिख लेना। तो जैसे अमोनिया के लिए लिखोगे तो ये वैल्यू आ जाएगी, ठीक है भाई। आर ओ डी और आर ओ ए, जब कभी भी rate of R O D या आर ओ ए अपन लिख रहे हैं तो पॉजिटिव और नेगेटिव साइन नहीं लिख रहे हैं, क्योंकि अपन ने पहले से ही मेंशन कर दिया कि डिसअपियर हो रहा है, ठीक है भाई। जब अपन rate of reaction R O R लिखेंगे तो पॉजिटिव और नेगेटिव को मेंशन करना पड़ेगा, क्योंकि वहाँ पर सारा एक्सप्लेनेशन चलेगा, ठीक है। अब एक रिएक्शन देता हूँ, आप उसको सोल्व करना, ठीक है। उसकी rate of reaction, R O D, R O A सब फाइंड आउट करना, ठीक है।